हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम बहुत दिनों के बाद दोस्तों आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आए हैं, क्योंकि इस टाइम बहुत ज़्यादा बिजी चल रहे हैं, घर पे बहुत सारा काम है तो हम वीडियो नहीं बना पा रहे हैं, आप लोगों को ब्लॉग नहीं दे पा रहे हैं। तो आज हम आए हैं आयुष्मान का एडमिशन करवाने दोस्तों, स्कूल में एडमिशन करवाना है उनका, तो हम लोग आए हुए हैं यहीं पर। और हम हैं, हस्बैंड हैं, बच्चे हैं तीनों साथ में। तो ये देखिए यहाँ पर बच्चों के टेस्ट चल रहे हैं। इस समय एडमिशन का टाइम है तो सभी एडमिशन करवाने आए हैं पेरेंट्स। तो यहाँ पर हम लोग भी आए हैं और इनका एडमिशन हो गया है। आज इनका फर्स्ट डे है तो इनको हम स्कूल भेज रहे हैं दोस्तों। आज हमने सब्जी बनाई है, पूड़ी बनाई है। आज इनका मन था सब्जी पूड़ी खाने का, बोल रहे थे लंच में हम पूड़ियाँ ले जाएंगे, तो इसलिए हम पूड़ी बना रहे हैं। और आयुष्मान की यूनिफॉर्म वगैरह हम सब एक साथ खरीद के ले आए थे और ये अपने स्कूल जाने की तैयारी कर रहे हैं। अंदर से बहुत खुश हैं क्योंकि इतने दिनों से ये स्कूल नहीं गए थे, घर में बैठे हुए थे, बोर हो रहे थे क्योंकि इधर लॉकडाउन की वजह से नहीं जा रहे थे, स्कूल भी बंद थे। और इधर अब ये स्कूल खुले थे तो इनका एडमिशन हुआ नहीं था। बिटिया तो जा रही थी लेकिन इनका एडमिशन नहीं हुआ था, तो इनका आज हमने एडमिशन करवा दिया है और ये अब जा रहे हैं स्कूल। सुबह सुबह ये सवा सात बजे का वीडियो है दोस्तों। बिटिया लोग सब लोग जा रही हैं, तीनों बच्चे जा रहे हैं पापा के साथ स्कूल। तो ये इनको छोड़ने जा रहे हैं। इस बार हमने कन्वेंस नहीं लगवाया है, वैन वैसे तो आती थी, इस बार हमने वैन नहीं लगवाई है। तो बच्चों को ये छोड़ने जाते हैं, उधर से बच्चे आ जाते हैं, ऑटो वगैरह से आ जाते हैं। स्कूल बहुत दूर नहीं है, पास में ही स्कूल है तो बच्चे आसानी से आ जाते हैं। बिटिया बड़ी हैं थोड़ा, अब दोनों बहनें आ जाती हैं, बस आयुष्मान को लेने जाना पड़ता है क्योंकि ये अभी छोटी क्लास में है और इनकी छुट्टी भी जल्दी हो जाती है। तो बच्चे चले गए हैं। और आप लोगों को हम बता दें कि हम क्यों बिज़ी चल रहे हैं, तो आप लोग देख सकते हैं कि अभी ऊपर हमारे यहाँ काम चल रहा है, इसी वजह से हमको टाइम नहीं मिल पाता है, पूरा दिन इधर उधर में ही निकल जाता है, बिल्कुल ब्लॉग नहीं बना पा रहे हैं। और वीडियो अगर अच्छी लग रही हो दोस्तों तो लाइक कर देना। आज हम पूजा में भी गए हैं, तो यहाँ पर आज अवसान माता की पूजा थी, बेटी की शादी थी, शादी हो गई थी। शादी के बाद उनकी मम्मी ने आज अवसान माता की पूजा की थी। तो ये हमारे घर के पास में ही पूजा है, हमारे चाचा के घर में पूजा है, पड़ोस में है तो वो हमारे चाचा लगते हैं, उन्हीं के घर पे हम पूजा में गए हैं। तो हमने यहाँ का भी थोड़ा सा वीडियो बनाया है आप लोगों के लिए। तो देखिए अवसान माता की पूजा हो रही है, यहाँ पे लैया गुड़ चना का भोग लगाया गया है माता जी को, और सभी सुहागन महिलाएं आई हैं जो कि अपने कोच में प्रसाद ले रही हैं। ये पूजा हमारे यहाँ ज़रूर होती है, जब भी किसी की शादी होती है या किसी के यहाँ बच्चा होता है या कोई अच्छा काम होता है, उसके बाद हम लोग ये पूजा करवाते हैं। ये हमारे यहाँ की परंपरा है। बेटी की शादी हो, बेटे की शादी हो, या बहू को बेटा हो, या बेटी को कुछ संतान हो तो ये पूजा करवाई जाती है दोस्तों। इसी तरह से हम लोगों के यहाँ ये पूजा बहुत ज़रूरी होती है। मान्यता है कि ऐसा करने से घर में खुशियाँ आती हैं। अवसान माता की पूजा ज़रूर करनी चाहिए। अवसान माता को कहीं कहीं पर अवसान बीबी के नाम से भी लोग पूछते हैं और हम लोग तो इनको अवसान मैया के नाम से ही जा, जानते हैं और इनको बहुत बहुत जगह पर दुरदुरियाँ भी कहते हैं, बहुत लोग दुरकैया कहते हैं। तो हमारे यहाँ भी दुरकैया ज़्यादा कहते हैं लोग, लेकिन अब हम लोग अवसान माता की पूजा कहते हैं कि हम अवसान माता की पूजा में जा रहे हैं, ऐसा बोलते हैं। लेकिन पुराने समय में हमारी जो दादी लोग हैं, हमारी सासू माँ हैं, ये सभी लोग दुरकैया ही बोलते हैं, दुरकैया बोलती हैं दोस्तों। तो ये बेटी है जिसकी शादी थी, अगले साल शादी हो गई थी, बीच में कोविड आ गया था तो उस वजह से नहीं हो पाई थी पूजा और आज पूजा भी हो गई है इनकी। तो बहुत अच्छा लग रहा है। आप सभी लोग हमारे चैनल पे यूं ही बने रहिएगा दोस्तों, हमारे साथ रहिएगा, हमारा साथ बिल्कुल भी मत छोड़िएगा। हम आपको वीडियो लगातार देंगे, जैसे ही हम फ्री होंगे वैसे हम वीडियो बनाएंगे। अभी टाइम नहीं होने की वजह से हम बराबर वीडियो नहीं दे पा रहे हैं आप लोगों को। तो आप लोग अपना प्यार यूं ही बनाए रहिएगा, अपना साथ हमारे साथ यूं ही बनाए रखिएगा दोस्तों। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक भी कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। और हमारे वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आगे भी हम जैसे जैसे फ्री होंगे वैसे वैसे आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करेंगे और आप लोगों को सब कुछ दिखाते रहेंगे। बस आप लोग हमारे चैनल पे बने रहिएगा, बिल्कुल भी हमें छोड़ के मत जाइएगा। आशा है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों। तो ये देखिए पूजा हो चुकी है, आरती भी हो गई है। हमने बहुत बड़ी वीडियो नहीं बनाई है, बस शॉर्टकट में ही हमने वीडियो बनाई है। ये देखिए पूजा हो रही है, माता जी को सिंदूर चढ़ाया जा रहा है और सिंदूर चढ़ाने के बाद सभी सुहागन महिलाएं अपने अपने मांग में भी सिंदूर लगाएंगे। इस तरह से हमारे यहाँ ये पूजा की जाती है। ये पूजा बहुत अच्छी होती है। अवसान माता में बहुत शक्ति है, जो भी आप सच्चे मन से मांगेंगे ये माता पूरा करती हैं। आप लोगों के यहाँ अगर ये पूजा होती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।